नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एवन उत्तराखंड में और मैं हूं आपके साथ हर्षदा। आइए नजर डाल लेते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर। जगदीप धनखड़ बने 14वें उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिलाई पद की शपथ। राष्ट्रपति भवन में आयोजित हुआ शपथ ग्रहण समारोह। पीएम नरेंद्र मोदी और सीएम धामी सहित कई गणमान्य नागरिकों ने की शिरकत। देश प्रदेश में भाई बहन के पर्व की धूम, उत्साह के साथ मनाया जा रहा रक्षाबंधन का त्योहार। भाई की कलाई पर बांध रही बहनें रक्षा सूत्र, सीएम धामी ने दी पावन पर्व की हार्दिक बधाइयां। पशुओं के लंपी रोग की रोकथाम को लेकर देहरादून में अहम बैठक। पशुपालन मंत्री सौरभ बहुगुणा ने ली हालात की जानकारी। 30,000 वैक्सीन मंगवाने के लिए निर्देश, संक्रमित जोन के लिए बनेगी टास्क फोर्स। उत्तरकाशी के बायकॉट में बारिश, बड़ाकोट में बारिश ने मचाई तबाही। कुमोला रोड पर पानी के तेज बहाव में बही दुकानें, स्थानीय लोगों में दहशत का माहौल, जनजीवन हुआ अस्त व्यस्त। मंगलौर में नशा तस्करों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, 92 ग्राम स्मैक बरामद, एक आरोपी गिरफ्तार। युवाओं को स्मैक सप्लाई करने का आरोप, 4 लाख रुपए से अधिक बताई जा रही है स्मैक की कीमत। अब खबरें विस्तार से। राजस्थान के भूमिपुत्र जगदीप धनखड़ ने उपराष्ट्रपति पद की शपथ ली। शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन राष्ट्रपति भवन में हुआ, जहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई। आपको बता दें, शपथ समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, स्पीकर ओम बिरला, अमित शाह, सीएम पुष्कर सिंह धामी सहित सभी पार्टियों के नेता मौजूद रहे। उपराष्ट्रपति चुनाव में एनडीए के उम्मीदवार जगदीप धनखड़ की जबरदस्त जीत हुई थी। उन्होंने 528 वोटों के साथ जीत हासिल की थी। जगदीप धनखड़ देश के 14वें उपराष्ट्रपति हैं।
माननीय राष्ट्रपति महोदया।
मैं जगदीप धनखड़ ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
मैं विधि द्वारा स्थापित
मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति
भारत के संविधान के प्रति
सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा
सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा
तथा जिस पद को
तथा जिस पद को
मैं ग्रहण करने वाला हूं
मैं ग्रहण करने वाला हूं
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
भाई बहन के प्रेम के पर्व की धूम मची। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी। आप समस्त प्रदेशवासियों को रक्षाबंधन के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। इस शुभ अवसर पर मैं वचन देता हूं कि हमारी सरकार बहनों के कल्याण के व सशक्तिकरण के लिए सदैव प्रतिबद्ध होंगी। भाई बहन के पवित्र त्योहार रक्षाबंधन के दिन उत्तराखंड परिवहन निगम की बसों में फ्री में यात्रा कर बहन अपने भाइयों से मिलने पहुंची। उत्तराखंड परिवहन निगम हर वर्ष रक्षाबंधन के दिन महिलाओं को फ्री में यात्रा करवाता है। इसको देखते हुए हल्द्वानी में भी रोडवेज स्टेशन में महिलाओं की भीड़ देखने को मिली। रक्षाबंधन के त्योहार को देखते हुए कई शहरों से महिलाएं हल्द्वानी पहुंची। उत्तराखंड परिवहन निगम द्वारा लगाई गई बसें यात्रियों की भीड़ को देखते हुए नाकाफी दिखी। हल्द्वानी में बीजेपी महिला मोर्चा ने कोतवाली पहुंचकर ड्यूटी कर रहे पुलिसकर्मियों को राखी बांधकर रक्षाबंधन का त्योहार मनाया। इस दौरान महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने कहा कि जब लोग त्योहार मना रहे होते हैं तब पुलिसकर्मी और सेना के जवान हमारी रक्षा के लिए ड्यूटी पर डटे रहते हैं, इसलिए हम महिलाएं हमारी सुरक्षा कर रहे पुलिसकर्मी भाइयों को राखी बांधने के लिए आए हैं।
तो ज्यादा अच्छा कि अच्छे से गांठ बंधे, क्योंकि गांठ ही इसका स्नेह है। ऐसे करके बांधो। हल्द्वानी कोतवाली आए और सभी जो है हमारी नगर हल्द्वानी की बहनें हैं जो इसमें शामिल हुई। इस कार्यक्रम को हम लोगों ने पुलिस स्नेह सूत्र कार्यक्रम का नाम दिया, जिसमें हम लोग स्नेह का एक पवित्र धागा।
देहरादून के राजकीय टून मेडिकल कॉलेज चिकित्सालय में सर्जरी विभाग की ओर से 13 और 14 अगस्त को राष्ट्रीय स्तर की शल्य चिकित्सा से जुड़ी कार्यशाला का आयोजन होने जा रहा है। बता दें कि इस कार्यशाला में लो प्रोस्क्रिप्टिव दूरबीन के माध्यम से मरीजों का मुफ्त इलाज किया जाएगा। शल्य चिकित्सा से संबंधित जितने भी रोग हैं उनका इलाज निःशुल्क किया जाएगा, जिसमें पित्त की थैली, हर्निया, यूट्रस का ऑपरेशन अलग अलग डॉक्टर्स से होगा जो कोलकाता, दिल्ली, मणिपुर, महाराष्ट्र, लखनऊ से आ रहे हैं।
और इससे जो है मरीजों को जो है शीघ्र ही फायदा मिलता है। और इसी के साथ जो है मैं आपका धन्यवाद। और दो ऑपरेशन जो है इंग्वाइनल हर्निया, जो कि जो है अलग अलग विधियां, दो अलग अलग विधियों के द्वारा जो है इसको प्रदर्शित किया जाएगा। इसके अलावा रसौली, जो यूटेरस की रसौली होती है, दो ऑपरेशन जो है हमने वो रखे हैं, वो भी किया जाएंगे। और किडनी जो कि काम नहीं कर रही है, नेफ्रेक्टमी का ऑपरेशन, वो भी जो है दूरबीन के माध्यम से किया जाएगा।
हर घर तिरंगा अभियान को लेकर उत्तराखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट का बयान चर्चा में है। उत्तराखंड के बीजेपी अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा कि जिस घर में तिरंगा लहराता हुआ नहीं दिखाई देगा उस घर की तरफ विश्वास की नजर से नहीं देखा जा सकता। अब इस पर जमकर सियासत शुरू हो चुकी है। आम आदमी पार्टी उत्तराखंड की प्रदेश उपाध्यक्ष उमा सिसोदिया ने कहा कि हमारे प्रदेश के दूर दराज के गांव में जहां लोग राष्ट्रध्वज फहराना चाहते हैं, वहां तक तिरंगा पहुंचता ही नहीं है और आरएसएस मुख्यालय पर झंडा नहीं फहराया जाता, उस पर क्या कहेंगे? कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने कहा कि भाजपा अध्यक्ष का ये बयान बचकाना है।
उत्तराखंड के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जी ये कहते हुए पाए जाते हैं कि जिन घरों में तिरंगा नहीं लहराया जाएगा वो देशभक्त नहीं है। बड़ी अजीब सी बात है महेंद्र भट्ट जी, हमारे बहुत सारे सुदूर गांव के लोग हैं जो तिरंगा लहराना चाहते हैं, लेकिन वो इतना दूर रहते हैं कि तिरंगा उनकी पहुंच से बाहर है। और सबसे बड़ी बात, आपका एक बड़ा संगठन जिससे कि आपकी बीजेपी निकली है, उसके मुख्यालय में तो शायद आज तक भी तिरंगा नहीं लहराया गया और आप लोगों ने तो तिरंगे का जितना अपमान किया है उतना अपमान इस देश के किसी नागरिक ने नहीं किया। लेकिन चूंकि अब आप भगवा भक्ति से बाहर निकलकर तिरंगा भक्ति की तरफ आ रहे हैं, अच्छा कदम है, लेकिन जिस तरीके की बात आप लोग कर रहे हैं वो आपके मानसिक दिवालियेपन को दिखाती है।
भाजपा अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जी का बयान बड़ा ही बचकाना है। मैं बचकाना इसलिए कह रहा हूं कि एक राष्ट्रीय पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष के पद पर होते हुए उन्हें कोई भी बात सोच समझकर बोलनी चाहिए। उनका ताजा बयान कि उन घरों की पहचान होनी चाहिए जिन पर तिरंगा नहीं है। मैं आज इस पूरे पहाड़ में जब घूम रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि अधिकांश लोग अपने घरों पर तिरंगा नहीं लगा पाए हैं। इसलिए नहीं लगा पाए हैं कि शायद उनके कार्यकाल में, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में लोगों की आर्थिक स्थिति में बड़ा बदलाव हुआ, बड़ी गिरावट आई। माननीय भट्ट जी, हम सब देश प्रेमी लोग हैं। यहाँ उत्तराखंड में रहने वाला, इन पहाड़ों में रहने वाले तमाम लोग देश से अगाध प्रेम करते हैं। और अगर आपको वास्तविक पता उन लोगों का चाहिए कि जो जानबूझकर घरों पर तिरंगा नहीं लगाते हैं, तो उनका पता नागपुर में आरएसएस का मुख्यालय है।
सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोरने वाले बॉबी कटारिया एक बार फिर नए विवाद में फंस चुके हैं। इस बार बॉबी उत्तराखंड में सड़क पर जाम छलकाते नजर आ रहे हैं। बॉबी कटारिया के सड़क पर शराब पीने का वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार ने मामले में संज्ञान लिया है। साथ ही मामले में जांच करते हुए कार्रवाई के आदेश भी जारी कर दिए हैं। डीजीपी के आदेश के बाद देहरादून के थाना कैंट में बॉबी कटारिया के विरुद्ध आईपीसी धारा 290, 510, 336, 382 और 67 एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है। इधर जांच के आदेश के बाद बॉबी ने फेसबुक पर पुलिस कार्यवाही को चैलेंज के रूप में बताया था और महज इसे सामान्य कार्रवाई बताया। बॉबी के फेसबुक पर पोस्ट के बाद पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार ने फिर से बॉबी को निशाने पर लिया और कहा कि देवभूमि उत्तराखंड की छवि को बिगाड़ने और माहौल खराब कराने की किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ ऊपर से पुलिस को चैलेंज करना भी कहीं से भी जायज नहीं ठहराया जा सकता।
बाप की, ठेकेदार कहते हैं ये बिल्डिंगें हैं आपकी।
ऑपरेशन मर्यादा चलाया हुआ है और हम हमेशा से कहते आए हैं कि जो भी यहाँ के गंगा जी की, यहाँ के तीर्थ स्थलों की मर्यादा भंग करेंगे उनके विरुद्ध कार्रवाई होगी। जो अन्य टूरिस्ट प्लेसेज हैं वहाँ भी जो गंदगी फैलाएंगे या कुछ और गलत काम करेंगे जो विधि के अनुसार नहीं है, जो कानून के अनुसार नहीं है, तो ऐसे लोगों के विरुद्ध हमारा ऑपरेशन मर्यादा चल रहा है और ये सरेआम चैलेंज कर रहा है, तो इसलिए इसके विरुद्ध तो और कड़ी कार्रवाई निश्चित।
देश में कोरोना का कहर एक बार फिर से बढ़ रहा है। वहीं उत्तराखंड में भी कोरोना अपने पांव पसार रहा है। देहरादून में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती नजर आ रही है। वहीं बरसात के मौसम में डेंगू और मलेरिया से संक्रमित लोगों की संख्या में दिनों दिन इजाफा होता नजर आ रहा है। शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर विपिन वैश्य ने बताया कि कोरोना महामारी अभी तक समाप्त नहीं हुई है, बल्कि RT-PCR test को घटा दिया गया है, जिस कारण से कोरोना के अधिक मरीज नहीं मिल रहे हैं। मलेरिया और डेंगू के बारे में उन्होंने कहा कि डेंगू और मलेरिया की रोकथाम का सबसे आसान तरीका है कि अपने शरीर को ढककर रखें और आसपास पानी को जमा नहीं होने दें।
लेकिन ये मैं लोगों को बता रहा हूँ कि मंकी पॉक्स का एक फियर अभी जेन्युइन नहीं है, क्योंकि अभी इंडिया में 4 या 5 केसेस रिपोर्टेड हैं, वो भी बाहर से आए हैं और इतना कॉमन मंकी पॉक्स नहीं है। लेकिन उससे भी ज़्यादा कॉमन हमारे यहाँ आजकल एक वायरल फीवर हो रहा है, जिसे हैंड फुट माउथ डिजीज़ कहते हैं। उसमें भी दाने निकलते हैं हाथ पैरों में और वो।
बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर आजादी की 75वीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित होने वाली भारत जोड़ो तिरंगा यात्रा के तहत अनुकृति गुसाई रावत ने लेंसडाउन में भारत जोड़ो तिरंगा यात्रा का शुभारंभ किया, जिसमें बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता शामिल हुए। इस अवसर पर अनुकृति गुसाई रावत ने बताया कि गर्व की अनुभूति तब और बढ़ जाती है जब 1982 की अगस्त का क्रांति याद आती है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नेतृत्व में देश के लोगों ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का आह्वान किया और अंग्रेजी हुकूमत को पराजित करते हुए आखिरी की आखिर तक लड़ाई लड़ी। वहीं भारत जोड़ो तिरंगा यात्रा में राजेंद्र सिंह रावत, विनयपाल नेगी समेत अनेक लोग उसमें मौजूद रहे।
आज की जो तिरंगा यात्रा है वो संदेश देती है कि जो भारत की पहचान है, जो भारत का अस्तित्व है, वो भारत की अखंडता में, अनेकता में, एकता में। और अखंड भारत की इस कल्पना को करते हुए भारत जोड़ो तिरंगा यात्रा का आह्वान हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी ने किया था और आज पूरे देश के अंदर इस यात्रा को, इस पदयात्रा को जगह जगह पर किया जा रहा है। उसी प्रकार हमारे प्रदेश के माननीय प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा जी के निर्देश अनुसार उनके नेतृत्व में ये यात्रा हमने लैंसडाउन विधानसभा के अंदर रिखणीखाल ब्लॉक में गांव से गांव, क्योंकि ये पहाड़ी विधानसभा है तो हर गांव से गांव पैदल चलकर इस पदयात्रा को पूरा किया है। और मुझे खुशी है कि लोगों ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। देश प्रेम की जो वो भावना है उसको जगाने का काम हमने इस यात्रा के माध्यम से किया है और मुझे पूर्ण उम्मीद है कि ये यात्रा पूरे देश में सफल होगी।
मसूरी में उप जिलाधिकारी नरेश चंद्र दुर्गापाल की अध्यक्षता में कचहरी परिसर में बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न स्कूलों के शिक्षक और प्रतिनिधि मौजूद रहे। इस मौके पर तय किया गया कि 12 अगस्त को सर्व मैदान में तिरंगा यात्रा का आयोजन किया जाएगा, जो मॉल रोड होते हुए लाइब्रेरी गांधी चौक पर समाप्त होगी। इस मौके पर विधायक गणेश जोशी सहित जिलाधिकारी भी मौजूद रहेंगे। बैठक में तय किया गया है कि सभी स्कूल के अध्यापक अपने अपने स्कूलों से 25 से 50 बच्चे तिरंगा रैली में लेकर आएंगे। साथ ही साथ इस दौरान यातायात को भी डाइवर्ट कर दिया जाएगा। इसी के लिए मौके पर पुलिस अधिकारियों को भी निर्देशित किया गया है। वहीं जल संस्थान के अधिकारियों को निर्देशित किया गया कि वे स्कूली विद्यार्थियों के लिए जल की व्यवस्था भी करें। इस दौरान नरेश चंद्र दुर्गापाल ने कहा कि आजादी के अमृत महोत्सव के तहत मसूरी में तिरंगा यात्रा का आयोजन किया जा रहा है, जिससे सभी स्कूलों में विद्यार्थी को आना अनिवार्य होगा।
एक्चुअली जो प्रोग्राम इस तरह है कि जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है उसमें जो घर घर तिरंगा हर घर तिरंगा जो कार्यक्रम है उसमें हमें 13 तारीख से लेकर 15 तारीख तक प्रत्येक घरों में तिरंगा राष्ट्रीय जो ध्वज है हमारा वो फहराया जाना है। तो उसके प्रचार प्रसार के लिए और लोगों में जो हमारी ये स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ है, आज़ादी की भावना जागृत करने के लिए हमने सभी स्कूलों के साथ ये तय किया है कि वो 12 तारीख के दिन एक प्रभात फेरी या तिरंगा यात्रा की शक्ल में शहर के अंदर एक खूबसूरत यात्रा निकालेंगे, जिसमें राष्ट्रीय तिरंगा लेकर बच्चे और देशभक्ति के नारे लगाते हुए मसूरी की माल रोड पर मार्च पास करेंगे। उसमें मैंने मसूरी के सभी स्कूलों से अनुरोध किया है, तो सभी स्कूल अपने बच्चे और अपना बैंड, अपना जो स्कूल के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसके साथ इस रैली में पार्टिसिपेट करेंगे।
इंग्लैंड के बर्मिंघम में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स में भारतीय एथलीटों ने शानदार प्रदर्शन किया। आपको बता दें कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने भी खेल में दमदार प्रदर्शन करते हुए सेमीफाइनल मुकाबला जीतकर इतिहास रचा। महिला क्रिकेट टीम को सिल्वर मेडल मिला। अपनी टीम के लिए बेहतरीन प्रदर्शन करने वाली टीम को युवा ऑलराउंडर और उत्तराखंड की बेटी स्नेहा राणा का देहरादून के गांधी पार्क में जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान स्नेहा राणा पत्रकारों से रूबरू हुई। उन्होंने कहा कि भारतीय टीम ने कॉमनवेल्थ गेम्स में शानदार प्रदर्शन किया है और पहली बार में ही सेमीफाइनल जीतकर इतिहास रच दिया है। लक्सर के भोगपुर क्षेत्र में पशुपालक इस समय लंपी रोग से बेहद चिंतित हैं। इस बीमारी में पशुओं की हालत दिन पर दिन बिगड़ती जा रही है। ऐसे में पशुपालक इस बीमारी को लेकर चिंता में डूबे हुए हैं। वहीं बीमारी से पशु चिकित्सा विभाग भी अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अमित चौधरी का कहना है कि लक्सर क्षेत्र में ये बीमारी पहली बार देखने को मिली है और ये एक विषाणु जनित रोग है। इस बीमारी से लड़ने के लिए उत्तराखंड सरकार द्वारा कुछ दवाइयां भी उपलब्ध कराई गई हैं, जिनके सहारे इस बीमारी पर काबू पाने की भरपूर कोशिश की जा रही है।
एक तरफ भाई बहन के प्रेम का प्रतीक रक्षाबंधन का पर्व मनाया जा रहा है, तो वहीं उत्तरकाशी जिले की पुरोला तहसील में भारी बारिश के कारण तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है, जहां भारी बारिश से कुमोला रोड स्थित 8 से 10 दुकानें पानी के तेज बहाव में ढह गईं। गनीमत रही कि कोई जनहानि नहीं हुई। यदि बारिश ऐसे ही लगातार बनी रहेगी तो अभी 10 से 12 दुकानें और घर खतरे की जद में है। उत्तराखंड के लालकुआं में रक्षाबंधन के त्योहार को लेकर कोतवाली प्रभारी डीआर वर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसी दौरान उन्होंने भाई बहन के अटूट प्रेम के त्योहार को शांतिपूर्वक तरीके से मनाने की अपील की। साथ ही अराजकता फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की चेतावनी दी। उन्होंने बताया कि लालकुआं पुलिस ने टीम गठित की है जो पूरे क्षेत्र में गश्त लगाएगी। अल्मोड़ा शहर की बदहाल यातायात व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने कवायद तेज कर दी है। यातायात की समस्या को लेकर एएसपी ने विभाग के कर्मचारियों और अधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें शहर में पार्किंग स्थलों का चयन किया गया। वहीं आवागमन की परेशानी को देखने नो पार्किंग जोन को भी सख्ती से लागू करने के निर्देश दिए गए।
जागरूकता है। आर्थिक जागरूकता जानते हैं क्या? कफ परेड हॉस्पिटल, कफ परेड दुनिया एक समय में दुनिया की सबसे महंगी।
फिलहाल के लिए उत्तराखंड में इतना ही। आप देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए A1 TV. नमस्कार।